आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसे कहते हैं Unitary Method. तो आइए देखते हैं क्या है। यहाँ पे देखिए हमारे पास कुछ बनानाज हैं। Rohit pays rupees thirty for three bananas. Here Rohit pays rupees thirty six for four bananas. Rohit है, उसके पास चॉइस है, उसको एक जगह पर थ्री बनानाज थर्टी रुपीज़ के मिल रहे हैं और एक जगह उसको four bananas thirty six rupees के मिल रहे हैं। तो हमें बताना है which is a better buy. तो इसको देख के दोनों को कंपेयर करके बताना है कि बेटर बाय कौन सा है, उसके लिए कौन सा ऑप्शन अच्छा रहेगा। तो हम ऐसे नहीं बता सकते कि कौन सा ऑप्शन उसके लिए अच्छा है, या आप ये भी कह सकते हैं कि कौन सा ऑप्शन सस्ता है। उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले ये देखेंगे कि इधर वाले जो बनानाज हैं हमारे पास, इसमें एक बनाना की कॉस्ट कितनी है, और यहाँ पर जो हमारे पास बनानाज हैं इसमें से भी हम ये देखेंगे कि एक बनाना की कॉस्ट कितनी है। फिर हम कंपेयर करके बता सकेंगे कि कौन सा बेटर बाई है। तो चलिए पहले यहाँ फाइंड आउट करते हैं। यहाँ थ्री बनानाज हैं थर्टी रुपीज़ के, दैट मीन्स वन बनाना कितने का हो जाएगा, थर्टी को आप थ्री से डिवाइड कर लोगे, कितने का हो गया, टेन। तो इस तरफ एक बनाना हमारे पास टेन रुपीज़ का आ गया, हर बनाना टेन टेन का हो गया, तो देखिए वो थर्टी रुपीज़ के हो गए। अब इधर देखते हैं, यहाँ पर थर्टी सिक्स बनानाज हैं, थर्टी सिक्स रुपीज़ के फोर बनानाज हैं, means four bananas thirty six rupees के हैं। तो वन बनाना कितने का हो जाएगा, thirty six divide by four, nine. तो इधर देखिए एक बनाना हमारे पास नाइन रुपीज़ का आ गया, तो ये भी नाइन रुपीज़ का है, ये भी नाइन, ये भी नाइन और ये भी नाइन, यहाँ नाइन रुपीज़ के हैं। तो देखिए नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स हो गया। अब हम बता सकते हैं कि कौन सा ऑप्शन हमारे लिए इजी है। तो देखिए यहाँ एक बनाना टेन रुपीज़ का है, इधर एक बनाना नाइन रुपीज़ का है। विच ऑप्शन इज बेटर, ये वाला। तो इसका मतलब रोहित के लिए ये वाला ऑप्शन बेटर है। तो हमने क्या किया, हमें एक की कॉस्ट निकाली, तो इसी को Unitary Method कहा जाता है। यूनिट मीन्स वन, ये जो यूनिट है वर्ड, इसका मतलब है वन। तो एक की कॉस्ट अगर हम निकालेंगे तो हम कंपैरिजन कर सकते हैं कि कौन सा बेटर ऑप्शन है। इसका एक और भी फायदा है कि अगर आपको ये बोला जाए कि थ्री बनानास यहाँ पर जैसे थर्टी रुपीज़ के हैं और आपको ये बताना है कि सेवन बनानास कितने रुपीज़ के होंगे, तो हम कैसे बताएंगे, हम उसको डायरेक्ट नहीं बता सकते। उसके लिए हमें पहले ये पता करना पड़ेगा कि एक बनाना कितने का है, फिर हम सेवन बनानास की कॉस्ट निकाल पाएंगे। तो Unitary Method बहुत ही यूजफुल है कैलकुलेशंस में। तो आइए देखते हैं इसी केस को। यहाँ पर देखिए हमारे पास थ्री बनानास कितने रुपीस के थे? थर्टी रुपीस के थे। तो हमने सबसे पहले क्या किया? वन बनानास की कॉस्ट निकाली, ये आ गया। थर्टी को थ्री से डिवाइड किया, ये हमने टेन रुपीस का निकाला एक बनाना की कॉस्ट। अब अभी मैंने आपसे कहा कि आपको बताना है कि what is the cost of seven bananas. तो सेवन बनानास की कॉस्ट कितनी हो जाएगी? हम क्या करेंगे उसके लिए? अब ज़्यादा के लिए बताना है। हमें ये तो पता चल गया कि वन बनाना कितने का आ गया? टेन रुपीस का आ गया। तो सेवन बनानास कितने के आ जाएंगे? टेन इंटू सेवन, तो ये कितना हो गया? सेवेंटी। तो हमारे पास सेवेंटी रुपीस के सेवन बनानास आ गए। तो कभी भी इस तरह के क्वेश्चंस हैं उसे ऐसे सॉल्व किया जाता है। जो भी आपको दिया है पहले आप वन का निकालेंगे, उसके बाद आपको जो भी नंबर का पूछा है आप उस नंबर का आंसर फाइंड आउट कर सकेंगे। Thank you.